मैंने आज जो देखा उससे मैं सदमे में हूँ। ऐसा कुछ भी मैंने अब तक ना देखा न सुना। अगर आपकी आंखों में आंसू हैं तो उन्हें बहाने का यही समय है। ये शब्द पश्चिम बंगाल के governor CV anand bose के हैं। बीते छह दिनों से उत्तर 24 परगना जिले के Sandeshkhali में क्षेत्रों का दौरा किया गया। वहां महिलाएं कई दिनों से प्रदर्शन कर रही हैं। महिलाओं का आरोप है कि Trinamool Congress के नेता Shahjahan Shaikh और उनके समर्थकों ने उनका यौन उत्पीड़न किया। राज्यपाल को महिलाओं ने Rakhi भी बांधी और न्याय दिलाने की गुहार लगाई। जवाब में राज्यपाल ने भी महिलाओं से वादा किया कि कानून के मुताबिक लड़ाई लड़ेंगे। बोस ने मीडिया से बात करते हुए कहा, मैंने जो देखा वो भयावह, स्तब्ध करने वाला और मेरी अंतरात्मा को हिला देने वाला था। मैंने वो देखा जो कभी नहीं देखना चाहिए था। मैंने कई चीज़ें सुनी थी जो कभी नहीं सुननी चाहिए थी। मुझे विश्वास नहीं हो रहा कि कवि गुरु रविंद्रनाथ टैगोर की भूमि पर ये सब हुआ। आपको बता दें, जैसी राज्यपाल के दौरे की खबर महिलाओं को लगी, वे बड़ी संख्या में उनसे मिलने पहुंच गईं। कई महिलाएं पहचान छिपाने के लिए चेहरा ढककर आई थीं। राज्यपाल ने महिलाओं से कहा, चिंता मत कीजिए, आपको न्याय जरूर मिलेगा। संविधान के प्रावधानों के तहत कानून के अनुसार इससे लड़ेंगे। एक महिला ने राज्यपाल से सहमी हुई आवाज में कहा, हम अपने लिए शांति और सुरक्षा चाहते हैं, हम ये प्रताड़ना और नहीं झेल सकते।
मेरे साथ है। देखो, जो कुछ करना है आपकी रक्षा के लिए, जो कुछ करना है जरूर करूंगा, जरूर करूंगा। मैं केवल आपका राज्यपाल नहीं हूँ, आपका भाई है। भाई का उत्तराधिकार है, मेरा दायित्व है। बहनों का प्रोटेक्शन करना जरूर होगा। कोई चिंता मत करो, घबराओ मत। Twenty four seven, twenty four seven आप मुझसे टेलीफोन से बात कर सकते हैं।
Sandeshkhali में हाल के दिनों में स्थानीय TMC नेता Shahjahan Shaikh के विरोध में बड़ी संख्या में महिलाओं ने सड़कों पर उतरकर प्रदर्शन किया है। महिलाओं ने शाहजहां और उनके सहयोगियों पर जबरन अपनी जमीनें हड़पने और यौन उत्पीड़न करने का आरोप लगाया है। Sandeshkhali के दो ब्लॉकों की 16 पंचायतों में धारा 144 लागू कर दी गई है। सामान्य स्थिति बहाल होने तक उस क्षेत्र में इंटरनेट के इस्तेमाल पर भी अनिश्चितकाल के लिए प्रतिबंध लगा दिया गया है। आपको बता दें, बीते महीने 5 जनवरी को भीड़ ने Sandeshkhali में ईडी के अधिकारियों पर हमला कर दिया था। ये अधिकारी कथित राशन वितरण घोटाले के सिलसिले में Trinamool Congress नेता Shahjahan Shaikh के परिसर की तलाशी लेने के लिए वहां पर गए हुए थे, तभी भीड़ ने उन पर हमला किया था। शेख तभी से लापता है। Sandeshkhali में महिलाओं ने आरोप लगाया कि Shahjahan Shaikh और उसका गिरोह उनका यौन उत्पीड़न कर रहा है। Sandeshkhali का मामला बढ़ता देखकर ममता सरकार भी हरकत में आई है। ममता ने कहा कि हिंसा में शामिल लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है। ममता का Sandeshkhali पर यह पहला बयान है। उन्होंने कहा, कोई भी Sandeshkhali जा सकता है, हमें इसमें कोई आपत्ति नहीं है। हमने राज्य महिला आयोग के दल को पहले ही वहां भेज दिया है। उन्होंने लौटकर रिपोर्ट जमा की। हिंसा भड़काने वालों को गिरफ्तार कर लिया गया है। हालात पर करीब से नजर रखी जा रही है और जरूरी कदम उठाए जा रहे हैं। लेकिन सवाल यह है कि 5 तारीख से प्रदर्शन चल रहा था तो अब तक कार्रवाई क्यों नहीं हुई? राज्यपाल को आखिर क्यों जाना पड़ा? राज्य सरकार पर यह सवाल या निशान लगाता है। इस पर गहन जांच और मजबूत जवाब की दरकार है। फिलहाल इस पूरे मामले का मुख्य आरोपी Shahjahan Shaikh पुलिस की गिरफ्त से दूर है।
इस खबर पर जो भी अपडेट्स आएंगी वो हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। तमाम जानकारी आपके लिए लेकर आए हैं हमारे साथी दीपेंद्र गांधी। मेरा नाम दिव्यांशी सुमराव है। देश और दुनिया की दूसरी बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए The Lallantop. बहुत बहुत शुक्रिया।